एक दौर था जब इंड्रस्टी में राज कपूर, दिलिप कुमार, देवानन, शमी कपूर, राजींद्र कुमार का तुती बोलती थी इन दिगज आक्टर्स के बीच किसी भी नए आक्टर के लिए अपनी जगा बनाना आसान नहीं था राजीश खन्ना ने इनके बीच न सिर्फ अपनी पहचान बनाई, बलकि धड़ा-धड़ 17 हिट फिल्में देकर सूपर स्टार बन बैठे फिल्मे दिगज की माने तो राजीश जैसे उच्चाई तक आज तक कोई स्टार नहीं पहुँच पाया है राजीश की एक दिक्कत थी, वह दिल की बात खुलकर नहीं कहते थे अपनी पत्नी डिंपल का पाड़िया से भी नहीं नमश्कर दोस्तो हमारी चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम आपके साथ बॉलिवर्ट से जुड़े हुए बड़ी अपडेट शेयर करने वाले हैं तो आज के इस वीडियो को आप सभी लोग लास तक देखिएगा वीडियो पसंद आती हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो दोस्तों जिस तेजी से सफलता मिलती है उसी तरीके से फिसलती भी है कुद्रत के इस करिश्मे को लोग समझ नहीं पाते खास तोर पर जिनके हाथों में पावर होती है किसे भी एक्टर को दर्शकों की दिवानगी ही फलक पर बैठाती है वही गिराती भी है वियर का बोज उनकी मैरेड लाइफ पे भी पढ़ने लगा था डिमपल का पाडिया के साथ जगड़े शुरू हो गए थे राजीश को की सूपर स्टार थे लिहाजा उनकी और डिमपल की परसनल लाइफ खूब चटटे अंदाज में फिल्मी मैगजी में चापी जाती थी एक बार तो ये तक छप गया था कि राजीश ने डिमपल की पिटाई तक कर दी है ऐसी खबरे पहले से उल्ची हुई थी और रिष्टो पर और ज़दा दवाव डालने लगी थी जब लडाई जगड़े बढ़ गए और राजीश खन्ना कभी खुल कर डिमपल से बात नहीं किया करते थे अपने डगमगाते करियर को लेकर जील रहे तनाव में कभी पतनी को हिस्सेदार नहीं बनाया खुद ही घुटते रहें और सिगरेट फूगते रहें राजीश के बरताव से तंग आकर डिमपल ने आशिरवाद राजेश डिमपल का जो घर था उसे छोड़ दिया और अपने पिता के घर चली गई कुछ कम ही उम्र में ना समझी थी और डिमपल तो गुबार इंटरव्यू भी निकाल दिया करती थी लेकिन काका कभे भी कुछ भी नहीं कहते थे डिमपल कापाडिया ने एक इंटरव्यू में ऐसा बताया था कि मैंने पापा के घर जाने के गलती कर दी थी मैंने जाते वक्त ये नहीं सोचा कि मेरे लिए वह आखरी जगा है खासतोर पर तब तक जब मेरे और काका के बीच बहुँ ज़दा गलत फहमी थी मैं ट्विंकल को अपने साथ ले गई थी और काका के साथ बात चित करने से भी मना कर दिया था यहीं तक नहीं मैंने उन्हें तलाख के कागजा तक भी तयार करवा दिये थे लडाई जगडों के बीच कयास लगाई जाने लगे थे कि डिमपल फिल्मों में वापसी करना चाहती है यहीं दोनों के बीच जगडे की बज़ा है डिमपल अपने पिता के घर थी और राजेश एक महिने की आउटडोर शूटिंग के लिए कश्मीर चले गए एक महिने तक डिमपल बुरी तरीके से परिशान रही राजेश खना को मिस करते रही फिर एक दिन जादू हुआ और काका मेरे दर्वाजे पे खड़े थे उसी पल मुझे लग गया कि ये वही शक्षय जिसे मैंने प्यार किया था डिमपल आशिरवात वापिस लोटाती है लेकिन राजेश के साथ हर रिष्टे में जादा कुछ नहीं बदला था लेकिन इस घटना के बाद डिमपल ने खुद को बदलने और हालात से समझोता करने का फैसला किया तो दोस्तो आज के इस वीडियो में इतना ही इसी के साथ जैहिन वन दिमात